पसु पालक हो जाए साउधान अभी खत्म नहीं हुआ है लंपी का कहर गायों को अभी भी बना रहा है अपना सिकार औरेया जन्पद में फिर लंपी का कहर यूपी के अउरया जन्पद में लंपी का कहर फिर दिखाई दिया है वहां के आसपास के गाओं में कई छुट्टा गोवन सी लंपी कैरियर का काम कर रहे है रत्न सिखा टाइम्स के छेतरी संबाद दाता विक्रम सिंग द्वारा भेजा गया लंपी से प्रभावित इस गाए का विडियो देख कर कोई भी सहर जाएगा इस गाए के पूरे सरीर से खून टपक रहा है गाए 2400 गंटे तडपती रहती है गाए दिन भर एक स्थान से दूसरे स्थान तक भटकती रहती है विक्रम सिंग के अंसार जमौली गाओं के परषित्र में कई ऐसी गाए है जिने लंपी स्किन की बीमारी है कई गाएों की खाल सरसर कर गिर रही है अभी तक इनकी सुद लेने वाला ना तो कोई पंचायती राज बिभाग का कर्मचारी आया और ना ही पसुबालन विभाग का जनपत के मुख्याले से साथ किलोमीटर की दूरी पर इस्तित्र जमौली गाओं में ऐसी कई गाएों को गूमते हुए देखा जा सकता है जो लंपी बीमारी की भेंकर चपेट में है ये छुट्टा जानवर रोजाना सैकड़ों अनपालतू पसुओं के सबपर्क में आ रहे है जिससे स्वस्त पसुओं में लंपी संक्रमन का खत्रा गहरा गया है सालाना गाय के नाम पर अर्बो रोपय का बजट गोसालाओं और छुट्टा गोवल्सियों के रक रकाओं पर सरकार भले ही खर्च करती हो लेकिन इन बेसाहरा घुमंती गायों के दुर्दसा बजट खर्च की पूरी सच्चाई खुदब खुदबया कर जाती है